रिपोर्ट का ऑप्शन भी आएगा ना, जल्दी जल्दी बैठो।
मेरिट गिराना, मेरिट गिराना, सब मेरिट गिराना, मेरिट मेरिट मेरिट
हाँ मैं हाँ, मैं मैं पूरा मैं अरे अबे
मैंने
मेरिट मेरिट।
ये क्या
तो यार आ चुके एक न्यू वीडियो के साथ वापस।
पता नहीं क्या क्या बटन है वो।
अब देखो यार आप सोच रहे होंगे मैंने Punkk समेत अपने सारे टीममेट्स को नेट क्यों कर दिया, अब वो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा।
मैं किधर पहुंच गया?
लेकिन उससे पहले यार आज नया अपडेट आया था, मैंने करा, मैंने सोचा नया मोड खेलते हैं, और Punkk को भी मैं साथ में
पैराशूट ले लो।
अरे गन तो गन नहीं है यार, ये क्या दे दी।
ही खेल रहा था वो भी, और मैं रेटनिक्स और डार्क थे, ठीक है, बाकी मैं Punkk, रेटनिक्स और डार्क।
ये वैसे है क्या?
अब अपना एक कस्टम था यार, तो वो शुरू होने से पहले हमने सोचा
ये पता
तो बोल रहा है कुछ।
थोड़ा सा जो है वार्म अप कर लेते हैं। तो हम जो है लाइक एक नॉर्मल कस्टम स्टार्ट कर दिए, और यहाँ पर उतरता है मिलिट्री
अरे मेरे को सिक्का मिला।
कुछ यार कुछ है
बेस। भाई मिलिट्री बेस की पूरी काया बदल रखी है यहाँ पे।
तो बाय कर सकते हैं इसमें गन वगैरह।
हाँ सौ पॉइंट मिले मेरे को तो।
अरे गन ही नहीं मिल रही है मेरे को तो।
बंदा है सामने, बंदा है, बंदा है सामने।
मैं तो नंगा हूँ।
अब भाई जितने भी बंदे मिलिट्री बेस पे उतरते हैं लिमिटेड बंदे होते हैं, जितने ज़्यादा मार दिए उसके उतने किल। अब मेरे को यहाँ पे काफ़ी बंदे दिख जाते आगे।
अरे अरे अरे
इसमें क्या क्या परचेज कर सकते हैं?
फॉर क्लोज रेंज।
अरे इस इसमें
चलो
अब यहाँ पे मैंने एक फिनिश तो डाल दिया मैंने पूरा एक, लेकिन शॉटगन वाला था यार, डर लग रहा था थोड़ा घुसने में, लेकिन
इसमें क्या बोलते हैं, रिवाइव हो सकते हैं क्या बाबू? अरे खुद ही रिवाइव हो सकते हैं।
फाइनली पेल दिया। और एक और चीज़ है यार, जब भी आपका हेड लगता है तो भाई एक मेटल आवाज़ आती है, एंड ये मेटल आवाज़ कहीं ना कहीं आपको बता देती है कि हाँ हेड लग गया है।
ये एक बंदे को नॉक छोड़ दे छोड़ नॉक मतलब नॉक कर दो। ये रिवाइव नहीं हो रहा।
पहले क्या होता था, हल्का सा ग्लिच हो जाता था, कभी हेड लगता था तो आवाज़ मतलब आपको जो है रेड मार्कर नहीं आता था, और ऐसे में आदमी जो है कभी ना कभी कंफ्यूज हो जाते थे।
पता नहीं क्या है।
तो इस बार सही है कि फाइट करते समय आपको ये अंदाज़ा रहेगा कि भाई आपको कितने हेड लग रहे हैं, क्योंकि कई बार
ठीक है
दो सौ पॉइंट है मेरे पास।
रहता है ना कि हमको ऐसा प्रॉपर पता नहीं रहता भाई कितने हेड लग रहे थे, तो इसमें पता लग जाएगा, उतनी बार आवाज़ आ जाएगी मेटल की। अब आ, क्योंकि यहाँ पे लिमिटेड बंदे थे तो भाई जितने ज़्यादा किल हो सके उतने करने थे, तो कुछ बंदे इधर बच रहे थे बीच में, शायद पूरी टीम थी या शायद दो तीन बंदे थे, लेकिन थे कुछ तो बंदे थे।
मेरे पे तो शॉटगन है भाई, आजा।
बंदा है मेरे
सबसे पहले तो इनको मारा मैंने, और बाकी के तो भाई इन्होंने नौच नौच के
भाई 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 एक फटका जाते
सही
किल ले लिए यहाँ पे सारे के सारे, और काफ़ी ईजिली यहाँ पे जो है जितने किल उठा सकता था मैंने उतने उठाए।
बंदा।
और फाइनली फाइनली मेरे को जो है कुछ ए आर we are हाथ लगी।
अरे कुछ तो दे दो बे।
वैसे तो ये ए आर भी नहीं है, डी पी है, तो ए आर तो मैं ले लेता हूँ।
खत्म कर दिए लोगों ने।
अब यहाँ पे एक बंदा रहता है, अब ये बंदा ना बिल्कुल कैंप करके एक टीममेट को, जैसे कुछ लोग होते हैं ना फिनिश करने के लिए बिल्कुल छुपे रहते हैं, कुछ उसी प्रकार से यहाँ पर एक बंदा छुपा हुआ था।
अरे बंदा जाने के लिए
और आप गेस करना किसके किल सबसे ज़्यादा रहते हैं, ठीक है।
इधर आ जाओ, मेरे ऊपर है।
फिलहाल घुसते अपन यहाँ पे, नीचे बंदा था, नीचे कूद गया,
नहीं को
I mean बंदा ऊपर था लेकिन उसको पता लगा कि दो बंदे आ रहे थे, वो नीचे कूद गया और एक बंदे को नॉक एंड फिनिश डालने वाला था कि भाई बेल दे उसको।
अरे क्या कर रहे हो ये तो इधर था क्या
और मैच शुरू होने में ना कुछ पाँच मिनट ही बाकी थे, तो हमने सोचा एक काम करते हैं, सीधा रश ही करते हैं।
ये?
यहाँ से हमने गाड़ियाँ उठाई और मिलिट्री बेस तो पूरा नेट खाली कर दिया था, देखना था कि आगे कितने किल कर पाते, ठीक है।
नॉक लगा खत्म खत्म।
अभी भी ऑलमोस्ट पचास के करीबन बंदे थे, फोर्टी सेवन, और हम पहुँच जाते हैं पोचिंग की।
टच
पोचिंग की में ना एक फायरिंग आई थी, हम तो निकल ही रहे थे यहाँ से, लेकिन फायरिंग आई तो अपन रुक गए यहाँ पे, और देखा तो भाई यहाँ पे बंदे।
वाला किधर? हाँ वो
अब Punkk तो पीछे उतर गया, लेकिन इन्होंने जो है किल उठा लिया और हमारे हाथ जो है कुछ ज़्यादा लगा नहीं।
उसको अलग साइड गिराना खराब है।
तो मैंने सोचा चल भाई Punkk अपन निकलते हैं सीधे के सीधे मिलिट्री बेस की साइड, I mean अगर मिलिट्री बेस से तो आ रखे यार, I मीन अपार्टमेंट्स की साइड, और ये भी मिलिट्री बेस की तरह ही लगते हैं भाई।
अरे मेरे को नहीं आ रहा है, बोल रहा है।
फिलहाल यहाँ पर ना कोई भी नहीं होता यार लकीली, मतलब अपन चाहते थे कि अपन किल करें लेकिन कोई भी नहीं होता यहाँ पे।
नहीं मेरे को नहीं दिख रहा है, मेरे को नहीं दिख रहा है। हल्के भर
और कस्टम का भी टाइम हो रहा था, तो मैंने बोला यार अब अब मजबूरन जो है अपने को लेफ्ट करना पड़ेगा, तो क्यों किसी को फ्री के किल दे।
सब आ गए।
तो मैंने बुलाया सबको यहाँ पे, मैंने बोला भाई मेरी बात सुनो सारा सारे, तुमको मैं जो है एक नेट की स्किन दिखाता हूँ। वैसे तो ये रॉयल पास में आ रखी है, I think सबके पास ही होगी, लेकिन एटलीस्ट अब ये स्किन से ना देखो दूर से ही दिख रहा है भाई कि नेट
का ऑप्शन ही आएगा, का ऑप्शन ही आएगा।
मेरिट गिराना, मेरिट गिराना, सब
गिर रहा है यहाँ पे और
हाँ मैं हाँ मैं मैं पूरा मैं अरे
मेरिट गिराना, merit merit merit
मेरे
अबे ये क्या हो
merit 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 गिराओ।
बूम हो जाता है। खैर अब ये जो कस्टम आपको दिखाने वाला ना, वन ऑफ the मतलब
फायर बिल्डिंग में एक है,
चर्च पे कोई नहीं है रे।
कैसे हमने सर्वाइव किया आप खुद ही देखो।
कोई बात नहीं।
एंड इसमें एक एक करके ना मेरे टीममेट मारे जाते हैं, लेकिन उन्होंने मरने से पहले मेरे साथ जो करा ना वो काफ़ी अच्छा था, उससे हमारी
नहीं नहीं ठीक है ठीक है, एक
ये
जो है काफ़ी
पहले से मार
वाइट घर में,
अच्छी
देगा।
वाइट घर में,
पोजीशन निकल आई, ठीक है। अब मैं आपको सिनेरियो बताता हूँ यहाँ पे क्या था।
वाइट घर में भी है मेरे सामने।
हम यहाँ पे रुकते ही हमारा हॉट पे, तो यहाँ पे ना एक टीम आ रखी
मेरे पे गन नहीं है प्रॉपर अभी।
फिर ठीक है, फॉल बैक करो ना।
थी, मैं नाम आपको बता के जो है पहले ही नहीं बता दूंगा कि वो इस बंदे की टीम थी उस बंदे की टीम थी, है ना।
दो ही बंदे दिखे ना या तीन दिखे?
दो तो ये साइड तो मेरे को दो दिखे
अब यहाँ पे टीम तो थी, लेकिन ऐसा था कि वो दूर उतरे हुए हैं हल्के से
स्कोप मिला क्या लेजेंड भाई?
ना, तो भी तीसरा भी हो सकता है, कुछ भरोसा नहीं है, ध्यान से रहना।
और दो दो के पेयर में उतरे हुए हैं। तो हमने सोचा एक काम करते हैं, ऊपर की साइड लूट करते हैं, उसके बाद मेरा टीममेट को मैं गन दे देता हूँ एक, और मेरे को पता, देखो मैं अपनी मेरा जो रोल है ना
गन गन है मेरे पे। नहीं गन है मेरे पे है।
हाँ
मेरी टीम में वो है फिल्टर करने का, जो आई जी एल की कॉल्स है उनको फिल्टर करने का और थोड़ा बहुत सपोर्ट करने का, आना हल्का जि, जिस जिस भी जगह पे सपोर्ट हो।
तो तुम ये लूट सकते हो, हाँ वो ये येलो मार्कर आराम से।
और बाकी दो असॉल्टर हैं और एक अपना जो है वो आई जी एल है, ठीक है। अब हम सबसे पहले तो वो मेरे को बोलते कि भाई इधर एक बगी है, तो वो बगी लेके तो सबसे पहले निकल और दूर से फ्लैंक कर, ट्राई कर वहाँ से अगर हो सके तो कुछ किल विल निकालने का।
तुम्हें मेरी
तो यहाँ पे जो बगी थी इसको लेके मैं निकलता हूँ थोड़ा सा
हीलिंग है मेरे,
इनको मारना है ना,
दूर वाले कंपाउंड में, दो रीज़न की वजह से, एक तो चाहिए थी लूट और दूसरी
मार सकते हैं इनको आराम से मार।
तो मार सकते हैं।
चाहिए थी हल्के से दूर से कवर, ताकि दूर से मैं देख पाऊँ ना कि क्योंकि जो सड़क पार वाले बंदे थे वो इस तरफ वाले बंदे यानी कि हमारे बंदों के ऊपर पुश करेंगे।
मेरे को ये जहाँ तक लग रहा है फॉल बैक कोई हलचल नहीं है रे। हाँ फॉल बैक मेरे साइड बाइक आई,
तो मैं रुकता हूँ इस कंपाउंड के ऊपर। आप सोचेंगे यहाँ से कैसे कुछ, यहाँ से तो कुछ दिखेगा भी नहीं, तो
कहाँ पे?
ये बाइक आई, ये मेरा मार्क पे
मैं आपको दिखाता हूँ। मेरे पास यहाँ पे सिक्स एक्स था, ठीक है।
ठीक,
अब यहाँ से मैं देख रहा था बिल्कुल कि कोई भी क्रॉस करेगा तो मैं यहाँ से पहले ही
रेड डॉट नहीं तो थोड़ा चढ़ा था। तीन
ढूंढ रहा हूँ। थ्री एक्स
बता दूंगा।
बंदे हैं तो
मिला, रुक, थ्री एक्स मिला तेरे को।
बट थोड़ी देर यहाँ पे रुकने के बाद मेरे को एक आइडिया आता है। हम उन पे पुश करने की तैयारी में थे, ठीक है, और हमने कहीं ना कहीं उनको हल्का सा घेर भी लिया था। ये टीम किसकी है वो आपको रिवील हो जाएगा, लेकिन देखना हम इनको जो है थोड़ा सा कैसे घेरते हैं।
चल डाल जा। अरे
कुल मिला के दो या तीन बंदे अपने ऊपर थे, चर्च वाली साइड, ऊपर वाली साइड ही थे बंदे।
अरे इसको पकड़ सकते हैं, इसको पकड़ सकते हैं।
एक बंदा उनके बीच में फंसा हुआ था, लेकिन वो भी जो
ये इधर
कहाँ से
है काफ़ी देर
इधर से मार रहा है, वहीं से मार रहा है ना।
मार रहा है यूएमपी?
से वहीं पे था, तो कुछ ज़्यादा हो नहीं रहा था
वॉल से मार रहा है
यूएमपी
वहाँ पे।
यूएमपी।
थोड़ी ज्यादा क्लोज लग रही है ना।
मेरा एरिया क्लियर है क्या फिर ये बता?
हाँ
अब क्योंकि मैं यहाँ पे जो
वॉल से
नहीं वो साइड से मार रहे
सपोर्ट का ही रोल निभाता हूँ, तो मैंने एक काम
मार रहा है बे, अच्छा वही
हैं, वॉल से नहीं मार
किया।
साइड से मार।
रहे हैं, नहीं वो वो साइड से
आ, सबसे पहले तो मैंने देखा यार कहाँ कहाँ बंदे हैं, मेरे को हल्का सा मतलब दिखता है, थोड़ी देर के लिए फायर भी होता है, लेकिन मैं अपनी जो गन है वो अपने टीममेट को दे देता हूँ, क्योंकि ये असॉल्टर्स हैं और ये पुश करने वाले थे उनके ऊपर,
तो फिर बग्गी लेके
नहीं ये वॉल से बोल
अरे वॉल से मार रहा
तो इनको गन चाहिए थी।
तो रहा हूँ।
है, क्लोज लग रही है।
और ऐसा अगर आपके पास होता, आपके पास अच्छी गन है तो भाई अपने असॉल्टर्स को दे दिया करो।
अरे
आओ मेरे साइड आओ फिर एक।
तो रखना।
लेके जा रहे। एक शॉट
कुछ मार्कर।
किधर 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 आ रहा।
अब देखो वहाँ पे वो जो टीम है ना
दो बंदे गए हैं, कुछ लेना है बताओ।
दो बंदे गए
वो पीछे की तरफ भागती है दो दो के उसमें।
चलो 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 आओ।
एक ही बाइक है।
बगी उठा बगी उठा।
पहली टीम जो है बगी में गई और दूसरी टीम जो है बाइक में, लेकिन भाग के पीछे वाले कंपाउंड में चली गई चार सौ मीटर के करीबन दूर।
अरे नहीं चार हो गए वहाँ पे, उनको घेर सकते हैं लेकिन एक बार के लिए यहाँ पे जाकर।
मार सकते।
हमारे यहाँ पे बगी थी तो मैंने इनको बोला भाई एक काम करो तुम निकलो, मैं बगी से आता हूँ।
ये रिजेस होती ना। हाँ बगी उठा पीछे वाली। हाँ डार्क उठा।
और सामने नीचे बस भी थी, गाड़ियाँ भी थी, तो मैंने सोचा चलो ठीक है अपन निकलते चुपचाप।
लेजेंड जाओ नीचे जाओ, क्लियर है पूरा ही।
मेरे को जिधर से
दो बंदे आगे चले गए थे
ये इधर पे
पता बीच वाली
उनका पीछे करने के लिए, क्योंकि सामने वाले कंपाउंड में थे वो, और दो बंदे पीछे थे क्योंकि मैं इस बंदे को लेने के लिए आया था अपने टीम नंबर फोर को।
रुक जाओ, भी जा सकते हैं।
अब यहाँ से हम दोनों
अरे वो
अरे ही नहीं।
चाहिए, देखो ये पैदल आ रहा है और मैं जो है
क्लियर हो कंपाउंड वाले।
अरे
हाँ हाँ
बिल्कुल अलग ही जगह से फ्लैंक बनाऊंगा।
नहीं नहीं, ये कंपाउंड वालों को तुम ले लो,
अब हमने ना उस
इधर पे इधर पे इधर
एक ही बंदा है
वाली टीम के कंपाउंड को चार तरफ से घेर लिया।
पे
देखो एक नंबर काफ़ी ज़्यादा दूर है, फिर दो नंबर भी उससे
मेरी साइड नहीं देखना ना, मेरी साइड आई नहीं क्या वो अभी तक? तो पक्का ले लिया होगा।
यहाँ पे है।
काफ़ी ज़्यादा दूर है, तीन नंबर उससे काफ़ी ज़्यादा दूर है, और फिर मैं यानी कि मैं चार नंबर ही मानता हूँ अपने आप
हाँ वो रिज पे उस, उस साइड होगा फिर। मेरे साइड नहीं
और राइट जाओ।
को टीम में।
दिख रहा। तो वो लेजेंड को भेज दिया ना।
मैं जो है टीम से सबसे ज़्यादा दूर हूँ और पूरा फ्लैंक करके आ चुके बंदे यहाँ पे। जोन का उतना कोई डैमेज होता नहीं है फर्स्ट सर्कल में, और को, कोई इसकी चिंता भी नहीं करता, क्योंकि भाई पहले में ना अपने को जान बचानी होती है और किल उठाने होते हैं, तो यहाँ पे जो है जोन का
हाँ साइड गए जाओ। रिज पे तो गन ही नहीं है, एम सिक्सटीन है।
अरे मिराडो में चढ़ रहा है बंदा।
उतना डर नहीं रहता, तो ये बेस्ट टाइम होता है फाइट करने के लिए।
मार दे।
मारना मारना
मिराडो पे, मिराडो पे
अब हमने घेर लिया, वहाँ से मिराडो निकलती है तो मैं फायर करता हूँ, मिराडो घबरा के,
बहुत हाँ,
ये बंदा घबरा के वहीं पे रुक जाता है, जबकि रुकना नहीं चाहिए था।
गाड़ी अटक गई उसकी। गाड़ी
और अब ये फंस जाता है, कॉल आती है कि भाई इसके ऊपर अब चढ़ जाओ चारों तरफ से।
चलो उस पे चढ़ते हैं। आजा आजा उठा रहा
और इसके जो टीममेट है ना वो बीचों बीच फंसे हुए थे अलग अलग जगहों पे, लेकिन
ये पत्थर पे वो तुम्हें वहां से दिखेगा, वो साइड ही बैठा हुआ।
तो नहीं तो मेरे को दे, तू उनको दे, इनको नहीं निकलने देना।
देखो हम चारों तरफ से ना घेर रखे थे इनको, पूरा घेर रखे थे।
जा।
और मैं थोड़ा और ऊंचाई वाली जगह पकड़ लेता हूँ, यहाँ से मारने की ट्राई करता हूँ, बैक टू बैक दो नेड भी फेंकता हूँ वहाँ पे, ताकि उस बंदे को जितना हो सके पैनिक किया जाए और दूर से मेरे
नहीं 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 रुके रहो, अकेले नहीं अकेले नहीं।
इनको देख लेना बस, मेरे साइड ना आए शेडर
टीममेट जो है किल उठा सकते हैं। मैं जोन के बाहर हूँ, एक मेरा टीममेट जोन के अंदर है, तो ऐसे ही चल रहा है, काफ़ी दूर दूर चल
कंपाउंड वाला।
मार्क दो ना किधर है?
रहे हैं। वो भी नेट फेंक रहा था तो हम भी जो है
ये पत्थर पे
बूस्ट कर लो अपने आप को।
बड़ा धड़ धड़ नेट फेंकते हैं, जितना हो सके पैनिक करते हैं उसको।
वही साइड है।
बढ़िया।
और फाइनली इस बंदे को जो है फिनिश मतलब नॉक कर देते हैं और फिनिश भी कर देते हैं।
एक ही था।
और ये टीममेट रहता है बंदूकबाज की टीम तक। मैंने आपको पहले इसलिए नहीं बताया क्योंकि पहले जो है मज़ा ख़राब नहीं कर सकते।
बाकी तुम लोग जोन में आ जाओ इस साइड।
इसको फिनिश कर दिया और इसके बाद जो है अपन जोन के लिए निकल
नहीं बाकी कंपाउंड
मेरे को बैठा, मेरे को उठाओ।
लेते हैं, क्योंकि अपने पास ना
मेरा एक।
आओ
हाँ अरे एक बंदा दिख रहा है सीमेंट्री की साइड है।
हीलिंग की बहुत कमी थी, बैंडेजेस थी सिर्फ लगाने के लिए बैंडेजेस।
अरे यार तुम बगी यहाँ क्यों लेके आए रे निक मेरे भाई?
तो जोन के बाहर हम एफर्ट नहीं कर सकते थे, तो हम जो है जोन के अंदर आ जाते हैं।
यहाँ बोला मैंने मार, मेरी उनको नहीं
और यहाँ पे ना कुल मिला के सबसे पहले हीलिंग वीलिंग सामान ढूंढते हैं, और उसके बाद मैं जो है सबसे पहले तो इस बस के पास मैं
बच गया बच गया। बगी गई, मेरी टायर गई भाई।
उठाओ।
बोलता हूँ मुझे बस चाहिए, बट बाय गलती से मैं इसी में बैठ जाता हूँ वापस, तो इस चक्कर में इसकी भी गाड़ी फूट जाती है।
राइट पे बंदे रे पूरे रिच पे, देख कितनी गंदी फायरिंग दे रहे हैं।
और ये कहीं ना
उस साइड है ना वो रोड
गई मिराडो
कहीं
के उस साइड।
गई, मिराडो गई, मिराडो गई।
इसी की टीम थी यार, बंदूकबाज की टीम थी, क्योंकि वही आ रहे थे उधर से।
हाँ अरे
मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पे रुकता हूँ क्योंकि यहाँ पे नहीं रुकता तो मेरी बस
मेरे पास ले आओ, सेफ लाओ।
अरे मेरा
ड्रॉप ही है।
फोड़ देते।
कम
मैं वेट करता हूँ उनके जोन में जाने का, और उसके बाद जब ये जोन में चले गए तो यहाँ पे एक
नहीं है, टायर गया, टायर गया। फ्यूल
नहीं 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 वो तो गई
बगी थी,
बगी का
बग्गी
बट मुझे तब पता लगता है कि यार बगी के भी जो है टायर
टायर गया इसका।
टायर गया, टायर गया।
तो पैदल।
फूटे हुए हैं, तो मेरे को वापस पीछे जाना पड़ेगा और वापस बस लेके निकलना पड़ेगा। तो यही खटारा बस को लेके अपन जैसे तैसे करके जो है
अरे ओए डार्क गाड़ी।
अरे वो रुक, बस
जोन के अंदर एंटर करते हैं।
अरे
अब नीचे मेरे को ना एक और बस दिखती है, गाड़ी दिखती है, और हमारे टीममेट जो कि उनका रोल है वो करना स्टार्ट करते हैं। वो असॉल्टर्स है तो भाई
ग्लिच हो गया मेरा, ग्लिच हो गया, ग्लिच हो
पुश कर सकते
एकदम किल निकालना,
गया।
इस पे, पुश कर।
फिनिश निकालना स्टार्ट करते हैं। और मैं जो है थोड़ा स्काउट भी करता हूँ और हल्का सा जो है कभी कभी कॉल्स भी देता हूँ और कॉल फिल्टर भी करता हूँ।
पीछे बंदे हैं क्या? निकलो निकलो निकलो, अपना वन टू थ्री हो जाएगा। निकलो निकलो यहाँ से निकलो।
तो मैं जो है यहाँ पे बता देता हूँ कि बंदे थे पीछे तो निकलना पड़ेगा, मैं आगे भी नहीं जा सकता और वो
किधर जाए किधर जाए बता।
अरे इन्हीं पे पुश देते हैं ना कंपाउंड से।
बंदे जो है हमारे बिल्कुल पीठ पीछे हैं तो हमको मार देंगे ना।
आ हाँ लेफ्ट से आ, लेफ्ट से आ, लेफ्ट से आ।
तो that's why मैंने स्मोक
लेजिट आओ, लेजिट।
लेफ्ट से आ जा आ जा।
डाला, कॉल दे दिया, पूरी टीम को यहाँ से जो है भगा दिया अपनी टीम को, क्योंकि
मेरा वन एफ पी है।
एक कंपाउंड में इनका बंदा होगा, लेफ्ट से आ।
यहाँ पे रुकते तो पीछे से जो है सारे के सारे एक ही बार में मारे जाते।
लेफ्ट से लेफ्ट से लेफ्ट पे
तुम लोग आओ, तुम लोग जाओ, थोड़ा
सामने फाइट ले रहे थे, पीछे बंदे आ जाएँ तो भाई बहुत ख़राब रहता है।
रिज पे चलते रिज पे।
रास्ता
हाँ ठीक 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 ठीक। रिज पे एक बंदा है, एक ही बंदा है, ठीक है।
तो कुल मिला के हमारी टीम जो है यहाँ से भी निकल लेती है और थोड़ा बेटर
चलो
वो भी निकाला।
ऑप्शन के लिए,
खबर दे मेरे को।
और टीम थी बिल्कुल सामने अपनी।
मैं तेरे पे आऊँ क्या डार्क?
अब जोन के अंदर तो हम कैसे तैसे करके पहुँच जाते हैं, बट
हाँ डार्क पे जाओ, मैं भी डार्क पे आ रहा।
नीचे बंदा है ये, नीचे दो बंदे हैं, दो बंदे हैं, ठीक है दो बंदे हैं।
दिक्कत यहाँ पे ये हो जाती है कि हम कुछ ज़्यादा ही हाइट पे थे और ये हाइट चारों तरफ से विजिबल थी।
हाँ स्मोक कर रहा वो।
मतलब ना तो हम बहुत ऊंची हाइट पे थे ना हम बहुत नीचे थे, तो चारों तरफ से विजिबल था, हमारी गाड़ियाँ
अरे एलाजर भी घुस सकते हैं, बताओ एलाजर घुसना है तुमको? आ जाओ आ जाओ, सुनो फालतू मत
इजी के लेफ्ट।
भी फूट रही थी।
हाँ हाँ।
तो हमने सोचा नीचे चलते हैं, जोन भी आ रहा था पीछे से।
आओ लेफ्ट साइड। अरे यार मेरे को मार रहा है।
और ऐसे ही टाइम पे ना बस ड्राइव करना मिरामार पे कितना हार्ड होता है ना भाई, हल्का सा भी कुछ हो गया तो भाई जोन ही खा जाएगा, और जोन नहीं तो
अरे बगी भाई क्या मादर चोद गाड़ी है भाई।
हमारी गाड़ी
अरे फूट गया, मैं तो फूट गया अभी
भाई आपकी बस पलट गई तो आप वैसे ही मारे जाओगे। ऊपर से फायर और अलग से आता है।
यार। ये ले सकते थे
हम भी गए, हम भी गए।
कैसे तैसे करके तो मैं यहाँ पे बच गया, थोड़ा सा नॉक जरूर कर दिया था, लेकिन इन पत्थरों
गाड़ी तोड़ देना।
आओ हम पे आओ।
का और इन अटैचीज़ का कवर नहीं रहता, बॉक्सेस का, तो मैं बच नहीं पाता।
अरे वो ले तो सकते थे। हम्म
अब जो काम मेरा है सपोर्ट करने का वो मैं करता हूँ, थोड़ा टीम को बैक टू बैक स्मोक डाल देता हूँ।
इन, इनको पुश करना ही पड़ेगा भाई। दो बंदे हैं, दो ही बंदे हैं और एक मिनट का टाइम है, फटाक से करो।
और मेरा मेरी जो फर्स्ट एड है मैं फर्स्ट एड भी थोड़ा ज़्यादा उठाता हूँ ताकि टीममेट्स के लिए काम आ सके, क्योंकि अभी मेरा जो है उतना हाथ वाथ सेट है नहीं फिलहाल।
बैठो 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 बैठो।
जैसे तैसे करके हमने क्रॉस किया क्योंकि वो बंदा
बाइक निकाली इसने,
ये भी निकाले भाई।
ऑलरेडी हम पे प्री पीक लेके बैठा हुआ था। अब इनको मारना ज़रूरी था यहाँ से निकलने के लिए। आ, थोड़ा सा फाइट होती है यहाँ पे, लेकिन उससे पहले यार देखना पड़ेगा बंदे हैं कहाँ पे,
मैं रिज जाऊँ ना ऊपर।
मेरी बिल्डिंग में ही है भाई ये बाइक तो यही है इनकी।
क्योंकि कॉल आ रही थी कि उधर ही है बंदे, और हम धीरे धीरे आगे भी चलते हैं, बंदा सपोर्ट भी होता है।
हाँ ऊपर ही है,
और फाइनली यहाँ पे जो है हम एक टीम के साथ फाइट में थोड़ा सा एंगेज होते हैं, लेकिन क्योंकि उनके बाकी
ले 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 ले।
बाहर कूदा
के बंदे थे नहीं तो भाई वो अकेले ही था, दो थे मतलब I mean.
हाँ
तो डैमेज पड़ा है शायद। One H P, one H P, इधर घुसो जल्दी।
मेरे को जोन मिल गया, मेरे को जोन मिल गया।
शेल्टर पे चलो, शेल्टर पे बंदा है।
Knock knock
nice.
Finally इस बंदे को नॉक कर दिया हमारी टीममेट ने। जब तक हम
मैं नॉक दिया था।
ये सामने वाले घर पे अलग है,
जाते तो वो नॉक एंड फिनिश दोनों ही
अरे मार दिया, इधर मार दिया।
इस वाले पे आओ।
हो चुका था।
ठीक ठीक।
अब यहाँ पे ना दो चीज़ें थी,
अबे इधर ले लो भाई, जोन है, बंदे आते हैं।
एक टीममेट हमारा ऑलरेडी जोन के अंदर था जिसको कि नॉक एंड फिनिश मार
नहीं है जोन है, जोन है, जोन है।
येलो पे अलग बंदा है, गाड़ी नहीं है।
दिया था ऊपर टीममेट्स ने। ऊपर एक टीम थी ऑलरेडी, ऊपर हम जा नहीं सकते थे। और यहाँ पे इस घरों में भी एक बंदा था जो कि हमको पीछे से बैक स्टेप करने वाला था, लेकिन जोन में जाना था क्योंकि यार
अच्छा यहाँ पे तेरी गाड़ी फटी हुई है,
हाँ वही वही
बहुत ज़्यादा
स्मोक डाल, स्मोक डाल
बोल रहा हूँ।
हेल्थ जा रही थी, और वैसे ही होता है पीछे से हम
लेफ्ट से आ, स्मोक डाल।
पीछे बंदा देखो तो, एक बंदा पीछे देखो, एक बंदा।
बैक स्टेप होने की कगार पे थे। मैं स्मोक इसलिए कर देता कि अगर बैक स्टेप होता है बाई चांस तो मेरे स्मोक भी ख़त्म हो जाते हैं एक्चुअली में।
देखते रहो देखते रहो। अरे यार स्मोक गलत हो गया। ऊपर बगी।
हाँ ऊपर है ना, वो कुछ नहीं करेगी।
लो लो बढ़िया। यहीं पे पकड़ना स्मोक में अपने हील करो।
और फाइनली जो है यहाँ पे हमारा एक टीम नॉक जरूर होता है, लेकिन उसको हम
आगे जाओ लेजेंड।
यहाँ
उठा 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 उठा।
बचा लेते हैं।
हाँ तू तू मेरी हिल, मेरी
से हटो, यहाँ से हटो।
अब तीन बंदे बचे हुए थे, एक हमारा जो है जोन को पाने के चक्कर में जो है
मेरी गाड़ी कौन से कितने एक सौ चालू है, एम फोर है तो
लेफ्ट
नॉक
ऊपर बंदे हैं, ऊपर
बंदा,
एंड फिनिश हो जाता है।
बंदे लेफ्ट।
रुको रुको रुको, ये इधर पे
हम तीन बचे हुए थे और
हाँ लेफ्ट की लो, लेफ्ट
वेपन लेना पड़ेगा।
कुल मिला के ना एक ऐसी सिचुएशन में थे हम जहाँ से ना हम आगे जा सकते थे ना हम यहाँ पे रह सकते थे।
लेफ्ट में भी एक बंदा था लेजेंड, नहीं इसको इसको मार सकते हो तुम स्मोक करके, ज्यादा बंदे नहीं लग रहे।
लेफ्ट वाले आ रहे हैं,
तो डिसाइड करते हैं मैं करूँगा हील
राइट आओ फिर।
लेफ्ट वालों को
बैटल। अब देखो
लेफ्ट वालों को नहीं
इधर ही है, इधर ही है।
अलाइव कितने हैं, ट्वेंटी थ्री अलाइव है, और हील
कर सकते।
ये देखना राइट आओ ना, की साइड आओ।
बैटल हम पे मेरे पे पाँच या छः के करीबन फर्स्ट एड्स होंगी।
अरे इधर पे कैंप कर रहा है बंदा।
अब दो बंदे जोन निकालेंगे, मैं हील बैटल करूँगा, मैं इसको रिवाइव करने के लिए जाता हूँ लेकिन जोन आ
राइट पे दो बंदे ओपन में बैठे हैं सामने स्मोक फेंक के लेटा है।
तो हील कर, तो हील कर बस।
जाता है, तो मैं फाइनली हील बैटल के लिए ही जाता हूँ।
वो निकल गए, निकल गए वो शायद शायद गाड़ी लेके निकला तो
पाँच से छः मेरे को दिख नहीं रहा प्रॉपर तरीके से कितनी हीलिंग थी, लेकिन पाँच से छः के करीबन हीलिंग थी।
नहीं नहीं नहीं, इधर पे मेरे क्लोज है बंदा एक।
एक बंदा बाहर भी है ना।
तेईस बंदे जिंदा थे जब मैं हील बैटल स्टार्ट करता हूँ और करते रहता हूँ करते रहता हूँ।
देखा जाओ जाओ जाओ। ये एक
उसको मार, उसको मार।
थोड़ी सी फर्स्ट एड मेरा टीममेट वहाँ पे फेंक देता है मरने से पहले,
गिरा रहा हूँ, एक गिरा रहा हूँ इधर पे पीछे राइट वाला लेजेंड।
हील उठा ले, हील कर।
मारते रहना, कंटिन्यू मारते रहना। बैंडेजेस वगैरह सब कुछ ड्रॉप कर रहा हूँ।
और भाई चारों तरफ
अरे मादर,
मत दे, मत दे, हिल मत दे, हिल मत दे, हिल मत दे।
बहुत ख़तरनाक फायरिंग होती है।
मैं पीछे जा रहा भाई। अबे यहाँ पे एक बंदा ना हील बैटल कर रहा है,
अब मेरे को कहीं ना कहीं वो सामने जो हीलिंग दिख रही है वहाँ तक पहुँचना भी था,
हाँ
मिनी वाला वॉल।
क्योंकि ये वाली हीलिंग एक बार ख़त्म हो जाती तो फिर मेरे को वो वाली हीलिंग से उठानी थी, ठीक है।
लेफ्ट राइट चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो थोड़ा, चलते रहो।
और लोग जो है फाइट कर रहे थे जोन में जाने के लिए। अब मैं धीरे धीरे चलना स्टार्ट करता हूँ,
फ्रंट मत करना बस।
अरे टॉप फोर
बैक टू बैक जितनी हीलिंग बची हुई थी वो मारते रहता हूँ और आगे बढ़ता रहता हूँ। हीलिंग तक पहुँचना था, कई बार आगे बढ़ने के चक्कर में हीलिंग छूट जाती है, तो वो मैं नहीं चाहता था। सो हीलिंग करता रहा करता रहा, आखिरी हीलिंग I think बची हुई है।
ये गन का एनिमेशन जो है ना बहुत खराब चीज़ है सर।
अब जाके मैं सामने वाली हीलिंग उठा लेता हूँ, लेकिन क्या होता है कि उसको उठाने के चक्कर में हल्का सा लेट हो जाता है और उस एक पॉइंट सेकंड
dead dead dead.
चलो कोई नहीं।
के लेट के चक्कर में हल्का सा रह जाता है। तो बस यार यही था गेम प्ले।
हाँ तो।
जब मैंने हील बैटल स्टार्ट किया था तब I think जो है आठ से दस के करीबन टीमें बची हुई थी जब हील बैटल एक्चुअली स्टार्ट हुआ। और कहीं ना कहीं अगर हम जोन के लिए निकलते नीचे की साइड से तो वहाँ पे एक टीम थी वो मार देती, ऊपर की साइड से तो ऑलरेडी एक टीम कैंप करके बैठी हुई थी तो वहाँ पे भी कुछ नहीं हो सकता था। फाइनली सबने अपनी अपनी फर्स्ट एड जो है मुझे दे दी हील बैटल करने के लिए, ताकि कुछ पोजीशन निकल आए वहाँ पे। और फाइनली समझदारी हमने करी, वही हील बैटल करा वहाँ पे। I think वो तीन फर्स्ट एड अगर मेरा टीममेट मुझे और दे जाता तो शायद थोड़ी और देर तक टिक पाता मैं और एक बेटर पोजीशन निकाल पाता। शायद हैशटैग थ्री आ जाते या हैशटैग टू आ जाते, क्योंकि उसके तुरंत बाद जो है और ज़्यादा फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है वहाँ पे। सो बस यही था गेम प्ले। I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। जब बिल्कुल डेड हो जाए, मतलब आदमी के लिए आगे पीछे जाने का कोई रास्ता ना बचे, तो हील बैटल ही सबसे बेस्ट चीज़ होती है, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी आपके जो थॉट्स हैं आप वो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मैं मिलता हूँ इसी को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।